Hello everyone, welcome to special study. दोस्तों, आज के स्पेशल वीडियो में हम animal kingdom से बनने वाले सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को कवर करेंगे और अभी तक जितने भी एग्जाम में इस टॉपिक से क्वेश्चन बने हैं सभी को इस वीडियो में कवर करेंगे। तो वीडियो वेरी इंपॉर्टेंट रहने वाला है, आप लास्ट तक जरूर देखिएगा, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं। हमारा क्वेश्चन नंबर वन है, मलेरिया परजीवी तथा अमीबा को किस श्रेणी में रखा जाता है? तो जो मलेरिया परजीवी होता है और अमीबा होता है इसको रखा जाता है प्रोटोजोआ की श्रेणी में। तो दोस्तों ये पूछा जाता है एग्जाम में, तो इसे याद रखिएगा। अगला सवाल है, निम्नलिखित में से किसकी आकृति निश्चित नहीं होती है? वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। आपसे पूछा है किसकी आकृति निश्चित नहीं होती है, तो याद रखिएगा अमीबा जो है इसकी आकृति निश्चित नहीं होती है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, चप्पल की आकृति का जंतु होता है, ये भी एग्जाम में बार बार पूछा जाता है। तो चप्पल की आकृति का जो जंतु माना जाता है वो कौन है? पैरामीशियम। तो पैरामीशियम यहाँ पर सही आंसर होगा। अगला सवाल है, अमीबा का प्रचलन अंग है, तो अमीबा का प्रचलन अंग क्या हो जाएगा? कूटपाद। क्या हो जाएगा? कूटपाद इसका सही आंसर होगा। बढ़ते हैं आगे, क्वेश्चन नंबर फाइव है हमारा, हरा प्रोटोडो हरा प्रोटोजोआ के नाम से जाना जाता है। तो हरा प्रोटोजोआ के नाम से कौन जाना जाता है? युगलिना। तो इसे भी याद रखिएगा, युगलिना यहाँ पर सही आंसर होगा। नेक्स्ट सवाल, पौधा और जंतुओं के बीच की योजक कड़ी के रूप में, में कौन जाना जाता है? तो पौधे एवं जंतुओं के बीच की योजक कड़ी के रूप में जाना जाता है युगलिना। तो इसे भी याद रखिएगा, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये भी। अगला सवाल है, मनुष्य के शरीर में एंट अमीबा हिस्टोलिटिका कहाँ पाया जाता है? तो जो मनुष्य के शरीर में एंट अमीबा हिस्टोलिटिका जो पाया जाता है ये पाया जाता है आंत में। कहाँ पर? आंत में पाया जाता है। नेक्स्ट सवाल है, पेचिस या अमीबा बाइसिस के लिए उत्तरदायी प्रोटोजोआ है। तो पेचिस या अमीबा के लिए उत्तरदायी प्रोटोजोआ जो होगा वो होगा एंट अमीबा। क्या होगा? एंट अमीबा। बढ़ते हैं आगे, क्वेश्चन नंबर नाइन है, मलेरिया बुखार पैदा करने वाला प्रोटोजोआ है। तो मलेरिया बुखार पैदा करने वाला जो प्रोटोजोआ है वो है प्लाज्मोडियम। क्या है? प्लाज्मोडियम। नेक्स्ट सवाल है, कालाजार उत्पन्न करने वाला प्रोटोजोआ है। तो जो कालाजार उत्पन्न करता है प्रोटोजोआ वो कौन सा करता है? तो लिशमेनिया इसका सही आंसर होगा। तो याद रखिएगा इसे भी। अगले सवाल की ओर बढ़ते हैं दोस्तों। इलेवन नंबर क्वेश्चन है, निद्रा रोग पैदा करता है। तो निद्रा रोग क्या पैदा करता है? तो ये ट्रिपेनोसोमा पैदा करता है। क्या करता है? ट्रिपेनोसोमा।
नेक्स्ट सवाल है, मनुष्य की आंत में रहने वाला एक कोशीय आरोग्यजनक परजीवी प्रोटोजोआ है। तो मनुष्य की आंत में रहने वाला एक कोशीय आरोग्यजनक जो परजीवी प्रोटोजोआ है वो कौन सा हो जाएगा? ई कोलाई। कौन सा? ई कोलाई इसका सही आंसर होगा। बढ़ते हैं आगे, क्वेश्चन नंबर थर्टीन है, अमीबा में कुटपाद महत्वपूर्ण होते हैं। तो अमीबा में कुटपाद महत्वपूर्ण जो होते हैं वो क्या होते हैं? भोजन ग्रहण करने तथा प्रचलन के लिए। तो ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर होगा। नेक्स्ट सवाल है, मच्छर में मलेरिया परजीवी का जीवन चक्र किसने खोजा है? तो मच्छर में मलेरिया परजीवी का जो जीवन चक्र खोजा गया है ये खोजा गया है दोस्तों रोनाल्ड रास ने। किसने? रोनाल्ड रास के द्वारा मच्छर में जो मलेरिया परजीवी खोजा गया है रोनाल्ड रास के द्वारा। बढ़ते हैं आगे। दोस्तों अगर वीडियो पसंद आ रहा, मेरी मेहनत अच्छी लग रही हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा और चैनल पर नए हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि ऐसे ही इंपॉर्टेंट वीडियो आपको हमेशा की तरह मिलती रहे। नेक्स्ट सवाल है, जापान में उपहार स्वरूप भेंट किया जाता है। तो जापान में उपहार स्वरूप भेंट किया जाता है क्या? यूप्लेक्लेटा। तो यूप्लेक्लेटा जापान में उपहार स्वरूप भेंट किया जाता है, इसे भी याद रखिएगा। अगला सवाल है, वीनस के फूलों की डलिया के नाम से जाना जाता है। तो वीनस के फूलों की डलिया के नाम से जाना जाता है यूप्लेक्लेटा। कौन जाना जाता है? यूप्लेक्लेटा इसका सही आंसर होगा। नेक्स्ट सवाल है, स्पंजों के शरीर पर पाए जाने वाले छोटे छोटे छिद्र कहलाते हैं। तो स्पंजों के शरीर पर पाए जाने वाले छोटे छोटे जो छिद्र हैं वो क्या कहलाते हैं? तो वो कहलाते हैं अस्टिया। इसे भी याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्पंज के सिरे पर स्थित बड़ा छिद्र कहलाता है। तो स्पंज के सिरे पर स्थित बड़ा छिद्र जो कहलाता है वो कहलाता है अस्कुलम। क्या कहलाता है? अस्कुलम इसका सही आंसर होगा। नेक्स्ट सवाल है, नाइनटीन नंबर क्वेश्चन है, सिलेंट्रेटा संघ को अन्य किस नाम से जाना जाता है? तो सिलेंट्रेटा जो संघ है उसको जाना जाता है निडेरिया के नाम से। किसके नाम से? निडेरिया के नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट सवाल है, निम्नलिखित में से किसमें रक्त नहीं होता किंतु श्वसन करता है? तो किसमें रक्त नहीं होता किंतु श्वसन करता है? तो हाइड्रा इसका सही आंसर होगा, जिसमें कि रक्त नहीं होता है किंतु वह श्वसन करता है। अगला सवाल है, कोरल लीफ जिसको कि प्रवाल भित्ति भी बोलते हैं का निर्माण किसके द्वारा होता है? तो प्रवाल भित्ति का जो निर्माण होता है वो होता है सिलेंट्रेटा के द्वारा।
सिलेंट्रेटा इसका सही आंसर होगा। नेक्स्ट सवाल है, हाइड्रा का प्रचलन अंग है। तो हाइड्रा का जो प्रचलन अंग माना जाता है वो क्या हो जाएगा? टेंटेकिल्स। तो इसे भी याद रखिएगा दोस्तों। बढ़ते हैं आगे, 23 नंबर क्वेश्चन देख लेते हैं। प्रवाल क्या है, जिसको कि कोरल्स भी बोलते हैं। तो प्रवाल क्या हो जाएगा? एक समुद्री जीव। अगला सवाल 24 नंबर क्वेश्चन है, जेली फिश के नाम से जाना जाता है। तो जेली फिश के नाम से क्या जाना जाता है? ऑरिलिया। तो इसे भी याद रखिएगा। अगला सवाल है 25 नंबर क्वेश्चन, समुद्री एनिमोन के नाम से जाना जाता है। तो समुद्री एनिमोन के नाम से क्या जाना जाता है? मेट्रीडियम। तो मेट्रीडियम इसका सही आंसर होगा। तो दोस्तों बस इतने ही क्वेश्चन इस वीडियो में करते हैं, बाकी नेक्स्ट पार्ट में लेके आऊँगा। अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए और आपका छोटा भाई समझकर प्लीज़ वीडियो को लाइक करके हमें सब्सक्राइब करके सपोर्ट ज़रूर कीजिएगा, ताकि ऐसे ही इंपॉर्टेंट वीडियो आपको हमेशा की तरह मिलती रहे। ठीक है, तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए जय हिंद, ऑल द बेस्ट.